Hello friends, welcome back to my channel Nitu's cooking hub. आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर छोले की रेसिपी, जिसे आप किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, जैसे पूरी, पराठा, भटूरे, कुलचे, या फिर आप इसे चाट में भी यूज कर सकते हैं। जैसे हम लोग समोसा चाट बनाते हैं या फिर टिक्की चाट बनाते हैं, तो आप इसके साथ ईजली बना सकते हैं। तो आइए इस रेसिपी को बनाते हैं। यहाँ पे ये डेढ़ कप मटर है। भीगने के बाद ये डेढ़ कप है। मैंने इसे ओवरनाइट सोक होने के लिए रखा था और अभी मैंने इसे प्रेशर कुकर में डाल दिया है। साथ में मैं यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का ऑनियन ले रही हूँ, जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में कट किया है, और आधी छोटी चम्मच नमक। इसे डाल के हमें चार से पाँच सीटी आने तक इसे पकाना है और प्रेशर में ही रखना है। मटर को आप अच्छे से धो लें, क्योंकि हमें इसी इसी पानी का यूज भी करना है। और अभी आप देख सकते हैं पाँच सीटी के बाद ये मटर अच्छे से पक चुकी है, एकदम गली भी नहीं है और एकदम खड़ी भी नहीं है। अभी हम लोग बनाएंगे छोले मसाले। उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है तीन लाल मिर्च, एक तेज पत्ता, दो बड़े चम्मच धनिया और एक छोटी चम्मच जीरा। इसे हमें भून के और ग्राइंड कर लेना है। आप देखते होंगे जब भी हम लोग चाट वगैरह खाते हैं तो उसमें मसाले, छोले मसाले का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो ये जो मसाला बनेगा ये छोले के टेस्ट को और भी बढ़ा देगा। तो अभी इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है ठंडा करके। और अभी मैंने यहाँ पे लिया है एक पैन। पैन में मैं यहाँ पे चार बड़े चम्मच तेल ले रही हूँ। तो तेल आप अपने हिसाब से जो भी खाते हैं वो यूज करें। मैंने उसमें एक छोटी चम्मच जीरा डाला है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दो बड़े साइज का प्याज लिया है, जिसे बहुत ही बारीक टुकड़ों में यहाँ पे चॉप किया है। आप चाहे तो प्याज को पीस के भी ले सकते हैं। तो इसे हमें अच्छे से भून लेना है। और प्याज अभी आप देख सकते हैं थोड़ा भुन चुका है। तो मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज का टमाटर जिसे बारीक टुकड़ों में कट किया है उसे भी मैं डाल दे रही हूँ। और अभी हमें प्याज और टमाटर को एकदम सॉफ्ट होने तक भुनना है। थोड़ा थोड़ा गोल्डन भी हो जाए इतना भुनना है हमें। और अभी यहाँ पे प्याज टमाटर अच्छे से भुन चुका है। तो इस टाइम पे मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच लहसुन पेस्ट लिया है, आधी छोटी चम्मच यहाँ पे लिया है ग्रेट किया हुआ अदरक। इसे हमें थोड़ा सा एक से दो मिनट तक भुनना है। पहले एक से दो मिनट हो चुके हैं और अभी मैंने यहाँ पे डाला है एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और अभी हमें इन सब चीज़ों को भून लेना है। और धनिया मैंने यहाँ पे कम यूज़ किया है क्योंकि हमने मसाले बनाए हैं, छोले मसाले, वो भी मैं इसमें डालने वाली हूँ। और अभी यहाँ पे नमक टेस्ट के अनुसार रखें आप, क्योंकि नमक हमने छोले में भी डाला है बॉयल्ड होने के लिए तो उसी हिसाब से नमक डालें आप। और अभी हमें मसाले को अच्छे से ढक के भूनना है। आप देखें जैसे जैसे आप ढक के भूनेंगे तेल ऊपर आने लगेगा। तो अभी आप देख सकते हैं कि मसाला अच्छे से भून चुका है। तो इस टाइम पे हमें मटर को इसमें ऐड कर देना है। और इसे हमें पाँच से छः मिनट तक अच्छे से पकाना है। पानी आप अपने हिसाब से डालें जितनी ग्रेवी की आपको ज़रूरत है, क्योंकि हमारा मटर पक चुका है और पाँच से छः मिनट हम इसे लो मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। पाँच से छः मिनट हो चुका है और इस टाइम पे मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच छोले मसाले जो हमने बनाए हैं और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी डाल रही हूँ, हरा धनिया और बस इसे हमें मिक्स कर देना है। मिक्स करके आप इसे एक से दो मिनट ऐसे ही ढक के छोड़ दें और इसका कलर और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो से तीन मिनट मैंने इसे ढक के रखा था और इसका कलर कितना अच्छा दिख रहा है, कितना टेस्टी दिख रहा है। और मैंने इसे इस तरह से सर्व किया है। मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा प्याज डाला है और जो हमने बनाया है अभी यहाँ पे छोला मसाला वो छिड़क दिया है इसके ऊपर और साथ में हरा धनिया भी इसके ऊपर डाला है। साथ में थोड़ा सा पतला वाला सेव भी मैंने इसके ऊपर डाला है। तो आप देख के ही समझ सकते हैं कि ये कितना टेस्टी होगा। तो आपको जो भी पसंद है रो, रोटी पराठा नान उसके साथ आप इसे इंजॉय करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ आपको मेरी ये छोले की रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.